दोस्तों आज मैं आपको जो ट्रिक बताने वाला हूँ वो सभी मोबाइलों के लिए होगी। यहाँ पर जो मेरे पास मोबाइल है, यहाँ पर देखिए इसका जो Charging का पोर्ट है, यहाँ पर कनेक्टर जिसे आप कहते हैं, जैक जिसे आप कहते हैं, यहाँ पर जब मैं charger को ऐसे कनेक्ट करता हूँ तो अपने आप ही यहाँ पर देखिए कितना यहाँ पर ढीला हो रहा है, बिल्कुल बिल्कुल अच्छी तरह कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। और क्या आती है मोबाइल में Charging कनेक्टिंग डिसकनेक्टिंग की प्रॉब्लम आती है। जैसे कि आपको दिखाऊँ, इसके अंदर आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए, आप गौर कीजिए, यह आपके मोबाइल में भी हो सकता है। यहाँ पर मैल जमा रहता है, काफ़ी सारा मैल इसमें हमारी जेब में पड़ा होने की वजह से मैल जमा रहता है। एक चिमटी की मदद से हम इसको निकाल सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। आपका सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये आसानी से बच जाएगा, क्योंकि नब्बे प्रतिशत केस में यही प्रॉब्लम आती है जैक ख़राब होने पर। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से चिमटी आप डालिए और इस तरीके से आप निकाल लीजिए। तो यहाँ पर ऐसे आप निकाल लीजिए, सारा का सारा मैल निकल जाएगा। तो, तो चलिए मैं जल्दी से इसको क्लीन करके आपको दिखाता हूँ। तो देखिए कितनी सारी गंदगी इसमें से निकल रही है। हमारी जेब में जितनी भी गंदगी रहती है इसमें फंस जाती है। ऐसे ही ईयरफोन के जैक में भी फंस जाती है, तो उन दोनों को भी आप क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको लगा लेता हूँ charger को। तो देख सकते हैं charger बिल्कुल फिट आ गया है और यहाँ पर मोबाइल को लटका लिया मैंने एक charger की मदद से। अब आप खुद ही देख सकते हैं कि कितना टाइट इसका जैक दोबारा पहले की तरह हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए, अब इसको हम टेस्ट करेंगे। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर नब्बे प्रतिशत केस में ऐसा होता है। तो आपसे यही रिकमेंड करूँगा, आप Charging jack चेंज चेंज कराने से पहले ये काम ज़रूर कर लें। तो इसके लिए बारीक चिमटी की ज़रूरत होगी, ऐसा नहीं कि आपने कुछ भी घुसेड़ लिया। तो चलिए अब इसकी टेस्टिंग करते हैं। इसमें जैक वगैरह उसको सॉरी Charging से कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर लाइट तो है नहीं, दिक्कत कर रही है यहाँ पर। अब इस मोबाइल से कनेक्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ ओटीजी की मदद से। तो यहाँ पर देखिए इसको कनेक्ट कर लिया है और इसको मैं लगा लेता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे देखिए, यहाँ पर Charging का दिखा रहा है, ऊपर देखिए बैटरी का ये ग्रीन हो गया। अब इसको हटा देता हूँ, ये देखिए। तो काफ़ी सारे लोग ये भी कहेंगे यार फेक वगैरह है, तो उनको जितना भी रियल दिखाओ सभी लोग फेक ही मानते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आई तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए।